हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सबका SARA_HOMescience_EDUCATION में। आज का जो हमारा topic है, हम किस पर चर्चा करने जा रहे हैं, तो वह है textile. और textile में हम क्या देखेंगे? textile में हम देखेंगे yarn count, धागों को किस में गिना जाता है, किस में काउंट किया जाता है। और एक बात आप लोग नोट कर लीजिए, यहाँ से आपको क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर देखने को मिलेंगे एग्जाम में। यहाँ से हर बार क्वेश्चन आया है, चाहे वो नेट हो, GIC, LT, tgt, pgt, कुछ भी हो, कोई भी एग्जाम हो, एक्स वाई जेड, कोई भी एग्जाम हो home science का, यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। ये जो topic है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट topic है। मैं आप लोगों से जो मुझे बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट लगता है, मेरे एक्सपीरियंस से जो लगता है मुझे बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, उसको मैं आप लोगों को बताते चलती हूँ। तो आज का जो हमारा पॉइंट है, आज का जो topic है वो क्या है, yarn count है कि यार्न को किस में काउंट किया जाता है। यहाँ से कैसे क्वेश्चन आता है, अगर आप लोग प्रीवियस ईयर के अनसॉल्व को सॉल्व किए होंगे तो उसमें पूछा जाता है एक डेनियर बराबर कितना होता है, एक टेक्स्ट के एक टेक्स्ट बराबर कितना होता है, टेक्स्ट किस में आता है, डेनियर किस में आता है, ये सब। और क्या क्या पूछा जाता है, कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यहाँ से और कैसे पूछा जाता है कि जो इंग्लिश सिस्टम है, इंग्लिश काउंट है, उसमें क्या आता है, कितने बराबर होंगे, फ्रेंच सिस्टम में क्या आता है, कितने काउंट किए जाते हैं, उसमें क्या नापा जाता है उसमें, और जो नापा जाता है वो कितने नापे जाते हैं, ये सब इतने सारे क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो ये जो topic है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप लोग इसको ध्यान से अच्छे से पढ़िएगा और इसको अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा, इसको याद कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा। मैं बार-बार बोल रही हूँ। अब आ जाते हैं अपने topic पर। मेरा बताने का काम है, आपका करने का काम है। आप करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। क्या है, जो yarn count है उसको कितने भागों में बांटा गया है, कितने तरह के से यार्न को काउंट किया जा सकता है, गिना जा सकता है, नापा जा सकता है। पहला तो है डायरेक्ट मेथड, दूसरा है इनडायरेक्ट मेथड। और इसको अगर आप बुक में देखेंगे तो इस तरह से समझाया गया है कि बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा आपके, और समझ में भी नहीं आएगा, और, और ये सारे बुक में ये दिया भी नहीं गया है। आप लोग भी बुक पढ़ लेंगे, आप लोग भी देख रहे होंगे कि किस बुक में ये दिया गया है, किस में नहीं दिया गया है। तो ये बहुत ही कम बुक में आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्या है, पहला है डायरेक्ट मेथड। पहला क्या है, डायरेक्ट मेथड है, और दूसरा क्या है, इनडायरेक्ट मेथड है। डायरेक्ट मेथड को हम क्या बोलते हैं, फिक्स लेंथ मेथड बोलते हैं। डायरेक्ट मेथड को क्या बोलते हैं, फिक्स लेंथ मेथड बोलते हैं। मैं ऊपर भी लिख दी हूँ, अदर अदर कलर से लिखी हूँ जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। जो इनडायरेक्ट मेथड है उसे क्या बोलते हैं, फिक्स वेट मेथड बोलते हैं। अब हम देख लेते हैं इसमें क्या किया जाता है। एकदम अच्छे से ध्यान से आप लोग पढ़ते चलिए इसको। जो जो डायरेक्ट मेथड है, जो फिक्स लेंथ मेथड है, इसमें क्या किया जाता है, निश्चित लंबाई पद्धति है। ये क्या है, निश्चित लंबाई पद्धति है ये। इसमें क्या होता है, लंबाई निश्चित रहेगा लेकिन भार में वृद्धि हो जाएगी। जो डायरेक्ट मेथड है उसमें क्या बताया गया है कि निश्चित लंबाई का मेथड है, इसमें लंबाई में कोई भी चेंजिंग नहीं होगी, कोई भी चेंज नहीं होगा, लेकिन इसकी जो भार है, जो वजन है, उसमें क्या होगा, उसमें वृद्धि होगा। आप देख रहे हो कि जो डायरेक्ट मेथड है इसे क्या बोलते हैं, फिक्स लेंथ मेथड बोलते हैं। इसमें इसमें क्या होता है, जो लंबाई रहता है वो निश्चित रहता है और जो भार रहता है उसमें वृद्धि हो जाती है। मतलब क्या है कि जो लंबाई है वो निश्चित रहेगा, उसमें भार में वृद्धि हो जाएगी। फॉर एग्जांपल आप लोगों को समझा देती हूँ। मान लो कि ये क्या है, ये मार्कर है, है ना, ये मार्कर है, इसकी जितनी लंबाई है ये लंबाई निश्चित रहेगी, चाहे इसमें कितना भी चीज़, कितने भी किलो का सामान हम इसमें इसको बनाने में डाल देंगे, लेकिन इसकी जो लंबाई है, लंबाई इतनी ही रहेगी, चाहे हम इसे एक ग्राम में बनाएं, एक ग्राम प्लास्टिक में बना दें या फिर एक किलो प्लास्टिक में हम बना देंगे, लेकिन जो इसका लंबाई है वो कैसा होगा, लंबाई इसका फिक्स रहेगा। लेकिन क्या होगा, इसके भार में वृद्धि हो जाएगी। जाहिर सी बात है, अगर हम इसको एक ग्राम प्लास्टिक में हम मार्कर बना रहे हैं तो भी इतना ही लंबा बनेगा, लेकिन अगर एक किलो में बनाएंगे, एक किलो प्लास्टिक का यूज करके हम मार्कर बना रहे हैं तो भी इतना ही लंबा बनेगा, लंबाई में कोई चेंज नहीं होगा, लेकिन क्या होगा, इसके वेट में, इसके भार में वृद्धि हो जाएगी। जाहिर सी बात है, एक ग्राम अगर हम प्लास्टिक का यूज कर रहे हैं, अगर तब हम इतना लंबा बनाएंगे तब तो सही शॉर्ट है, ये हमारे हाथ में लेने लायक है, हमें यूज करने लायक, लिखने लायक है। लेकिन अगर यहीं पर हम एक किलो प्लास्टिक का यूज करके मार्कर बनाएं और इतना ही लंबा, हमें लंबाई चेंजिंग नहीं करनी है, इतना ही लंबा हमें मार्कर बनाना है, तो क्या हो जाएगा, हमारा ये मार्कर इतना मोटू सा हो जाएगा एकदम। समझ रहे हो ना आप लोग क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ मैं। जो फिक्स लेंथ मेथड मेथड है, इसमें क्या किया जाता है, लंबाई चेंज नहीं होता है, सिर्फ भार में वृद्धि हो जाता है। एक पॉइंट आप नोट कर लीजिए ये कि कितना भी मटेरियल हम यूज कर लें, जो लंबाई है वो उतना ही रहेगा। अगर हम एक किलो ऊन में कुछ, एक ग्राम ऊन में हम कुछ बना रहे हैं, तो अगर हम इतना लंबा चीज़ बना रहे हैं एक ग्राम ऊन में तो इतना ही लंबा रहेगा, और अगर एक किलो ऊन में बनाएंगे तब भी लंबाई इतनी ही रहेगी, लेकिन उसकी मोटाई जो है, उसके भार में जो है वो वृद्धि हो जाएगी। ये किस में होता है, ये फिक्स लेंथ मेथड में होता है। और ये इसका क्वेश्चन जब मैं क्या करी थी, जब मैं जब मैं पढ़ा रही थी आप लोगों को home management, तभी से आप लोगों के इसमें मैसेज आ रहे थे, मैम ये बता दीजिए, ये बता दीजिए। तो मैं, मुझे पता है कि कब कहाँ पे आप लोगों को कौन सी चीज़ बतानी है और कैसे बतानी है, किस टाइप में मैं बताऊंगी तो आपको समझ में आएगा। कोई कोई चीज़ ऐसी होती है जो कि मैसेज में नहीं समझाया जा सकता, आपके समझ में नहीं आता है। तो आप लोग अब देख लीजिए, आप आ जाइए अपने पॉइंट पर। अब मैसेज की और चैटिंग की बात नहीं करते हम।
अब देखते हैं हम इसमें क्या होता है। इसमें क्या होता है, वजन में जो है वृद्धि हो जाएगी, लेकिन लंबाई देख रहे हैं आप, यहाँ पे लंबाई फिक्स है, वजन वृद्धि हो रही है, संख्या में भी वृद्धि हो रही है। तो अगर हम एक ग्राम कोई चीज़ बना रहे हैं एक ग्राम यूज करके, तो उसकी लंबाई कितनी होगी, नौ हज़ार मीटर होगी। इसमें क्या यूज होता है, डेनियर यूज होता है। अभी हम देखेंगे इसके अगले पॉइंट में देखेंगे कि जो फिक्स मेथड है इसमें क्या-क्या आता है, डेनियर टेक्स आता है इसके अंतर्गत, ये भी हम देखेंगे। लेकिन अभी हम जो समझ रहे हैं उसको देख लेते हैं। अगर हम दो ग्राम कोई चीज़ यूज करके बना रहे हैं तो भी उसका जो है, जो लंबाई है नौ हज़ार मीटर रहेगी, लेकिन यहाँ पे संख्या में वृद्धि हो रहा है। तीन ग्राम यूज करके बना रहे हैं तब भी नौ हज़ार ही है, क्या है, लंबाई नौ हज़ार ही है। और अगर चार ग्राम यूज करके बना रहे हैं तब भी लंबाई नौ हज़ार है। लेकिन क्या देखना है यहाँ पे, इसमें भार में वृद्धि हो जाती है, मतलब जो चीज़ हम यूज करेंगे, जो बनाएंगे, वो चीज़ मोटा होता चले चला जाएगा। जैसे जैसे संख्या बढ़ेगी, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, जैसे जैसे संख्या बढ़ेगी, संख्या बढ़ेगी क्या होगा, वजन में वृद्धि होगी, मतलब क्या, वो मोटा होता चला जाएगा। मैंने समझा भी दिया एग्जाम्पल देके, ये मार्कर का अगर एक ग्राम प्लास्टिक का यूज करके मार्कर बना रहे हैं तब भी इतना लंबा मार्कर बनेगा, इतना पतला बनेगा। लेकिन एक किलो मार्कर हम बनाएंगे, एक किलो प्लास्टिक का यूज करके मार्कर बनाएंगे तब भी लंबाई इतनी ही रहेगी, लंबाई नहीं वृद्धि कर सकते हैं। जब लंबाई नहीं वृद्धि कर सकते हैं तो भार में ऑटोमेटिक ही वृद्धि हो जाएगी। ये क्या है, ये है हमारा डायरेक्ट मेथड। और ये सारी चीज़ें आपको, मुझे नहीं लगता कि कहीं जो फ्री ऑनलाइन क्लास चल रही है आपको ये सारी चीज़ें कोई भी प्रोवाइड करवाएगा, मुझे नहीं लगता। अगर आप लोगों को मिल जाए तो कोई बात नहीं है। अगला क्या है, इनडायरेक्ट मेथड। इनडायरेक्ट मेथड को क्या कहते हैं, फिक्स वेट मेथड कहते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, निश्चित वजन पद्धति है ये, वजन में वृद्धि नहीं होता है, लंबाई में वृद्धि हो जाती है। क्या होता है इनडायरेक्ट में, क्या होता है, वजन में वृद्धि नहीं होता बट लंबाई में वृद्धि हो जाती है, ये है। अब इसमें देखते हैं वजन में, इसमें क्या होगा, वजन में वृद्धि नहीं होगा लेकिन लंबाई में वृद्धि हो जाएगा। जैसे एक ग्राम कोई चीज़ यूज करके बना रहे हैं तो लंबाई पाँच सौ अस्सी यार्ड है। फिर एक ग्राम, एक ग्राम हमें वजन एक ही ग्राम यूज करना है। अगर एक किलो यूज कर रहे हैं तो एक किलो यूज करेंगे, एक ग्राम कोई चीज़ यूज कर रहे हैं तो एक ग्राम यूज करेंगे। वजन में कोई भी वृद्धि नहीं होगा, लेकिन जो चीज़ बना रहे हैं, जो मटेरियल बन रहा हमारा, उसकी लंबाई में हम वृद्धि कर सकते हैं। फिर क्या है, एक ग्राम कोई चीज़ लेकर बना रहे हैं तो पाँच सौ अस्सी गुणे तीन मतलब क्या हो रहा है, इसकी लंबाई में वृद्धि हो रहा है। जब धागा संख्या बढ़ेगा तो धागा पतला होगा। फॉर एग्जाम्पल इसको समझ लेते हैं हम। क्या बताने की कोशिश किया जा रहा है इसमें कि अगर कोई चीज़ मान लो कि ये मार्कर है, मार्कर है ये, ये इस मार्कर में हम एक ग्राम यूज कर रहे हैं, मार्कर को बनाने के लिए एक ग्राम प्लास्टिक का यूज कर रहे हैं हम, ठीक है। अगर एक ग्राम प्लास्टिक का यूज करके ये मार्कर हम बना रहे हैं तो जाहिर सी बात है ज़्यादा ना मोटा होगा ना ज़्यादा पतला होगा। मान लो कि एक ग्राम यूज करके, एक ग्राम प्लास्टिक का यूज करके हम ये मार्कर बनाए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक ही ग्राम यूज करके मार्कर हमें बनाना है, लेकिन क्या करना है, उसमें जो वजन लगा रहे हैं, जो मटेरियल लगा रहे हैं वो फिक्स रहेगा हमारा, लेकिन उसके लंबाई में वृद्धि हो जाएगा। फिर एक ग्राम हम बना रहे हैं, एक ग्राम प्लास्टिक का यूज करके हम मार्कर बना रहे हैं, अब की हम इतना पतला बना दिए, सेम ही है लेकिन ये पतला है, समझने के लिए काफ़ी है। एक ग्राम हम यूज करके बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, एक ग्राम प्लास्टिक का यूज़ करके हमने इस बार मार्कर बनाए, उसको हमने इतना पतला कर दिया, लंबाई बढ़ा दिया। फिर हम क्या करेंगे, एक ही ग्राम यूज़ करेंगे, एक ग्राम प्लास्टिक का यूज़ करके हम मार्कर बना रहे हैं, लेकिन इस बार हमने इतना पतला मार्कर बना दिया। अब बताओ जो क्या हो रहा है इसमें, वजन जो है, जो मटेरियल यूज किया जा रहा है, जो भार यूज किया जा रहा है, एक ही ग्राम यूज किया जा रहा है, एक ग्राम यूज किया जा रहा है, ग्राम में परिवर्तन नहीं हो रहा, लेकिन इसकी लंबाई में परिवर्तन होता चला जा रहा है। ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ मैं। ये किस में होता है, इनडायरेक्ट मेथड में होता है। जो वजन है उसमें परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन लंबाई में परिवर्तन होता जाता है। समझ में आ गया होगा आप, आप लोगों के। इसमें क्या होता है, जब धागा संख्या बढ़ेगा, जब धागा संख्या बढ़ेगा तो धागा पतला होगा, लेकिन क्या होगा, वजन जितना हम जिस वेट में जिस चीज़ को यूज कर रहे हैं उतना ही यूज करेंगे। आई होप आप लोगों के अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब हम देखेंगे कि डायरेक्ट मेथड में क्या आता है, इनडायरेक्ट मेथड में क्या आता है। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तो अब बस आप लोगों के समझाने के लिए मैंने यहाँ पे ऐसे लिख दिया, यहीं पे हम लोग समझ लेते हैं इसको भी। और एक बात, आप लोग वीडियो को शेयर किया करिए भाई, अपने अपने ग्रुप में आप लोग वीडियो को शेयर किया करिए, सबको लाभ मिले। इतनी अच्छी क्लास मिल रही है आप लोगों को, तो सबको लाभ मिले, जो भी जितने भी स्टूडेंट हैं होम साइंस के उनको भी लाभ मिले इस चीज़ का। इतनी आप ही लोग बोलते हो कि मैम बहुत अच्छी क्लास है आपकी, बहुत अच्छी क्लास है। मैं अपने मुंह से नहीं बोल रही हूँ, जो आप लोगों के मैसेज को मैं देखती हूँ उस हिसाब से मैं बता रही हूँ कि जब आप लोगों को इतनी अच्छी क्लास लगती है तो प्लीज़ आप लोग अपने ग्रुप में शेयर करिए इस वीडियो को, ताकि इसका लाभ सबको मिल सके। अब हम क्या देखेंगे, डायरेक्ट मेथड में क्या आता है, डेनियर आता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, डेनियर आता है और क्या आता है इसमें, इसमें आता है टेक्स।
एक डेनियर बराबर कितना होता है? 9000 मीटर, 9000 मीटर होता है। और एक टेक्स बराबर कितना होता है? 1000 मीटर। ये किसमें होता है? लंबाई में होता है। ये क्वेश्चन नेट में पूछा गया है कि एक डेनियर बराबर कितना है, मैच करने के लिए दिया गया था। 2017 में पूछा गया है कि एक डेनियर, डेनियर और टेक्स दे दिया गया है, वहाँ पे हमें उसे मिलाना है मैच करने के लिए। तो जब हमें पता रहेगा तभी तो हम मिला पाएंगे। एक डेनियर बराबर कितना होता है? 9000 मीटर लंबाई में, और एक टेक्स बराबर कितना होता है? 1000 मीटर लंबाई में। ये तो हो गया डायरेक्ट मेथड में। अब इनडायरेक्ट मेथड में हम देख लेते हैं क्या क्या आता है इसमें। इसमें आता है French system, French system, French system आ गया इसमें। और दूसरा क्या आ गया है? मैट्रिक सिस्टम, मैट्रिक सिस्टम आ गया। और क्या आ गया इसमें? इंग्लिश सिस्टम, इंग्लिश सिस्टम आ गया। और क्या आ गया इसमें? रस्टेड सिस्टम, रस्टेड सिस्टम। इतनी चीज़ किस में आती है? इनडायरेक्ट मेथड में आती है। अब हम देखेंगे इसमें किसमें क्या-क्या मापा जाता है, कितने का होता है। पहले हम देख लेते हैं फ्रेंच सिस्टम में क्या होता है। इसे हम कॉटन फ्रेंच के नाम से जानते हैं। इसे किससे? फ्रेंच सिस्टम में क्या होता है, अब मैं यहाँ पर एक एक लिख रही हूँ। अब इसको मैं मिटा दूँ आप लोगों को समझाने के लिए। ये तो हो गया डायरेक्ट मेथड। अब हम इनडायरेक्ट मेथड को देख लेते हैं। अब इसको मिटा देती हूँ मैं। अब पहले देख लेते हैं फ्रेंच सिस्टम में क्या होता है। नहीं दिख रहा होगा आप लोगों को इससे, ये बहुत हल्का है। फ्रेंच सिस्टम, फ्रेंच सिस्टम में क्या होता है, इसे हम कॉटन फ्रेंच के नाम से जानते हैं। इसे किसके नाम से जानते हैं? Cotton French.
इसे किस नाम से जाना जाता है? कॉटन फ्रेंच के नाम से जाना जाता है। एग्जाम टाइम में फ्रेंच सिस्टम पूछा जाए या फिर कॉटन फ्रेंच पूछा जाए, कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों को। क्या होता है इसमें? एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड होता है। इसमें क्या होता है? एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड। ऐसे पूछा जाता है क्वेश्चन। फ्रेंच सिस्टम दे दिया जाएगा, यहाँ से मैच करने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है और मिलाने के लिए, मिलाने के लिए या छांटने के लिए क्वेश्चन आता है। फ्रेंच सिस्टम दिया रहेगा, एक साइड ये सारे सिस्टम दे दिए जाएंगे, एक साइड ये सारे यार्ड दे दिए जाएंगे, उसमें क्या करना रहेगा, हमें मैच करना रहेगा। तो जो फ्रेंच सिस्टम है उठे उसे कॉटन फ्रेंच कहते हैं और एक ग्राम बराबर कितना होता है, एक हज़ार यार्ड होता है। अब अगला देख लेते हैं मैट्रिक सिस्टम। दूसरा क्या है, मैट्रिक सिस्टम। मैट्रिक सिस्टम क्या होता है, इसमें एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड इसमें भी होता है, एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड होता है। मैट्रिक सिस्टम में भी क्या होता है, एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड होता है। अब आ जाते हैं हम रस्टेड सिस्टम को देख लेते हैं। रस्टेड सिस्टम में क्या होता है, एक ग्राम बराबर एक ग्राम बराबर कितना होता है, 560 यार्ड। समझ आ रहा है आपको? फ्रेंच सिस्टम कॉटन सिस्टम कहते हैं, एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड होता है। मैट्रिक सिस्टम में एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड होता है। रस्टेड सिस्टम में एक ग्राम बराबर 560 यार्ड होता है। अब एक बचा है हमारा, वो क्या है, वो है English system. English system, English system में क्या होता है, इसमें इसे कॉटन काउंट के नाम से भी जानते हैं। इसे किस नाम से जानते हैं, कॉटन काउंट। कॉटन काउंट नाम से जानते हैं। और इसमें क्या होता है, इसमें होता है एक ग्राम बराबर 840 यार्ड। एक ग्राम बराबर 840 यार्ड। कंप्लीट हो गया। एक बार फिर से देख लीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं बार-बार बता रही हूँ।
इसमें क्या होता है, इनडायरेक्ट में French method, metric method, metric, English, rusted होता है। जो फ्रेंच मेथड है इसे क्या बोलते हैं, कॉटन में, कॉटन फ्रेंच के नाम से जानते हैं। एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड। मैट्रिक में क्या होता है, एक ग्राम बराबर एक हज़ार यार्ड। रस्टेड सिस्टम में एक ग्राम बराबर पाँच सौ साठ यार्ड। इंग्लिश सिस्टम में कॉटन काउंट नाम से जानते हैं, जिसे एक ग्राम बराबर आठ सौ चालीस यार्ड। यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कैसे आते हैं, मैच करने के लिए आते हैं। सो थैंक यू, मिलते हैं अगले क्लास में। आप लोगों का एक सवाल है कि मैम आप लाइव आइए, लाइव आइए, तो ज़रूर मैं एक दिन लाइव आऊँगी। उसके एक दिन पहले मैं आप लोगों को बता दूँगी कि मैं किस दिन लाइव आने वाली हूँ। तो अभी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, जब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, हो जाएगा तब क्या करेंगे, हम लाइव क्लास ही अटेंड करेंगे। सो अभी थोड़ा सा वेट करिए, आप लोग इंतज़ार करिए, मैं लाइव भी पढ़ाऊँगी आप लोगों को और लाइव आऊँगी भी। सो थैंक यू, मिलते हैं अगले क्लास में।